नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि हमने कल की वीडियो में आपको बताया था कि आज के दिन बाजार में तेजी रहेगी और आज के दिन बाजार में तेजी आई भी। अगर हम देखें तो nifty में कुछ वन फोर्टीन पॉइंट्स की तेजी आज देखने को मिली है, वैसे ही bank nifty में 300 पॉइंट की तेजी देखने को मिली है। और अगर आज के हाई आप चेक करेंगे तो nifty का हाई कुछ 19,700 के ऊपर का था और वैसे ही अगर आप देखें bank nifty का हाई अगर आप देखेंगे तो forty four thousand seven fifty के ऊपर था। जो कल के जो हाईज थे उसको ऑलमोस्ट मार्केट ने टच कर दिया था। तो कल की जो गिरावट थी मैंने आपको बताया था फेक गिरावट है, कोई बड़ी गिरावट अभी एक्सपेक्टेड नहीं है। और आज के दिन जो हमने तेजी बताई थी वैसे ही बाजार चला। तो क्या एनालिसिस थी वो उसके बारे में चर्चा करना चाहेंगे और साथ साथ जो आज बाजार में तेजी आई है बट कॉल के प्रीमियम्स नहीं बढ़े हैं उसके बारे में बताना चाहूंगा, क्योंकि मेरे भी बाय पोजीशंस थी, मेरे को भी आज ऑलमोस्ट प्रॉफिट ही होना था, आज मैं प्रॉफिट में होता बट देखा तो कॉल के प्रीमियम नहीं बढ़े, उसकी वजह से लॉस बुक करना पड़ा। तो कल का जो लाख रुपए का लॉस था वो काफी हद तक रिकवर हुआ, बट फिर भी दोस्तों लॉस तो हुआ ही है। रीजन उसका क्या है, क्योंकि जो हमारी एनालिसिस थी, जिस एनालिसिस के बेस पे हमें लग रहा था जो हाई टच होंगे वो टच नहीं हुए। बट कोई बात नहीं दोस्तों, देखते हैं कि अगले दिन मार्केट में क्या रहेगा, क्योंकि अभी अभी आप देखेंगे तो कल भी ऑफ है, सैटरडे ऑफ है, संडे ऑफ है, सेकेंड अक्टूबर को गांधी जयंती है। अब सीधा ही मार्केट ट्यूसडे को ओपन होगा, तो देखते हैं कि भाई ट्यूसडे को बाजार किस तरीके से मूव करेगा, क्या क्या मार्केट की अभी फिलहाल आ, क्या अभी प्रिडिक्शन लग रही है मार्केट की, बाजार में क्या देखने को मिल सकता है, बाजार में तेजी आएगी या मंदी आएगी, उसके बारे में चर्चा करना चाहेंगे। तो आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों आपको पता है कि यार बाजार में आज तेजी बताई थी बट उसके हिसाब से प्रीमियम उस, उस हिसाब से मूव नहीं करे, तो यार जो खुशी थी ना वो कहीं ना कहीं खत्म ही होगी। आज की जो खुशी थी कि यार हमने प्रिडिक्शन करी है, बाजार बुलिश है रहा, प्रीमियम नहीं बढ़े। अब रीज़न क्या है, कोई विक्स बहुत ज़्यादा हाई है इसकी वजह से ऐसा देखने को मिला है। बट यार ये चीज़ ना गलत है, कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा गलत है। काफ़ी लोग बोलेंगे कि नहीं भाई विक्स बढ़ी हुई थी, ऐसा हुआ वैसा हुआ, बट या फिर ऑप्शन बायर करेगा क्या, आप ये बताइए। अब ऑप्शन बायर है, अगर ऑप्शन बाइंग कर रहा है वो क्यों कर रहा है ऑप्शन बाइंग? भाई फंड कम है उसके पास, वो अपने हिसाब से भाई ग्रीक्स की कैलकुलेशन करके वो अपने हिसाब से कॉल पुट खरीद रहा है। अब बाजार उसके फेवर में जा रहा है बट ऑप्शंस के प्रीमियम हिसाब से नहीं बढ़े, तो भाई कहीं ना कहीं तो रिटेल ट्रेडर है वो डिमोटिवेट होगा ही होगा, चाहे रीजन कुछ भी हो। कई लोग मैसेज करेंगे विक्स बढ़ गया था, ये हो गया था, वो, वो ठीक है भाई, सब सारी रीजन अलग बात है, बट आपने जब ट्रेड बनाया था उसके अकॉर्डिंगली तो बाजार मूव करना चाहिए था, बिल्कुल भी नहीं हुआ। अगर मैं थोड़ा सा bank nifty के बारे में बात करूं तो bank nifty आज 44,600 का जब हाई बना था ना bank nifty में, तब प्रीमियम जो था bank nifty का, जो मैं 44,700 की कॉल का प्रीमियम था वो 250 के आसपास चल रहा था। मतलब यार ये क्या हो रहा है, मजाक हो रहा है। मतलब 44,600 पे मैं आपको बताना चाहूंगा थोड़ा सा डिटेल में, इसको थोड़ा सा समझेंगे क्योंकि आज का टॉपिक थोड़ा सा डिफरेंट रहेगा, वो उनके लिए जो भाई ऑप्शन बाय करते हैं। अब देखो भाई 44,600 पे जब bank nifty ने हाई बनाया था स्टार्टिंग में, तो उस टाइम प्रीमियम जो था 44,700 का प्रीमियम था, वो कितना चल रहा था, 254 का हाई बनाया था, 254 या 257 का। उसके बाद थोड़ी देर बाद 44,750 का हाई बना bank nifty में। मैं bank nifty की बात कर रहा हूँ। और पता है क्या रेट चल रहा था उस टाइम प्रीमियम? दो सौ बीस रुपये चल रहा था। क्या मजाक हो रहा है क्या ये? दो सौ बीस, दो सौ तीस रुपये चल रहा था। भाई क्या है, क्या है ये चीज़? अगर ऐसी ट्रेडिंग होगी तो भाई ऑप्शन बाय नहीं करेगा, ऑप्शन में कोई काम ही नहीं करेगा यार। ऑप्शन सेलिंग करने के लिए फंड ज़्यादा चाहिए, ऑप्शन सेलिंग के लिए फंड ज़्यादा नहीं है, तभी तो लोग ऑप्शन बाइंग करते हैं। अब यार देखो यार, यहाँ से 150 पॉइंट्स की मूवमेंट देखने को मिली है, तेजी देखने को मिली है। उसके हिसाब से कैलकुलेट करेंगे तो यार मरा सा मरा 60 से 70 पॉइंट्स यहाँ से बढ़ने चाहिए थे, तीन सौ रुपये प्रीमियम होना चाहिए था इसका, मेरे, मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से 320 होना चाहिए था। मैं कह रहा हूँ 290 से 300 रुपये के बीच में आता। कितना चल रहा था? दो सौ बीस रुपये। ऐसे तो भाई कोई पैसा कमाएगा ही नहीं। और थोड़ी सी गिरावट आई तो एकदम से प्रीमियम सीधा एक सौ सत्तर रुपये चले गए। इस वजह से मैंने अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ ही कर दी थी, क्योंकि लग रहा था प्रीमियम नहीं बढ़े, तो मुझे एक बार लगा शायद लास्ट में एडजस्ट होंगे कुछ टाइम पहले जैसे हुआ था, बट यार ऐसे तो फिर बाजार में मजा ही नहीं आएगा, काम नहीं होगा। अब काफ़ी लोग बोलेंगे कि भाई फ्यूचर में मूवमेंट नहीं है, भाई फ्यूचर अपने हिसाब से सही चल रहा था, बट प्रीमियम जो है ना दोस्तों वो अच्छे तरीके से मूव नहीं कर रहे। अब रीज़न जो भी है, जो विक्स का कारण है, कोई भी कारण है, बट फिर यार इस तरीके से ना कहीं ना कहीं जो ऑप्शन बायर है वो डिमोटिवेट होगा ही होगा। अब आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ से यहाँ मूव करेगी, आपने ट्रेड भी बनाया, बाजार आपके साइड में भी चल रहा है, बट आपको नुकसान हो रहा है, फिर आप करेंगे क्यों? इससे बेटर है ना भाई कैश में कर लो काम। अब कैश में काम करने के लिए पहले हम करते थे इक्विटी में, बट उसके मार्जिन सारे बंद कर दिए। ऑप्शन, अब देखो सबसे बड़ी क्या चीज़ है मेरे को जो समझ में आई है कि भाई पहले हम स्टॉक्स में काम करते थे, आपको पता है आज से दो साल पहले सीरीज बनाई थी, पाँच लाख से काम किया था, चौबीस लाख रुपए कर दिए थे उसे। वो कैश मार्केट में काम करके करे थे, कैश मार्केट में काम करता था मैं उस टाइम। भाई मार्जिन खत्म कर दिया, सब खत्म कर दिया, ठीक है, ये अपने अब सेबी ने। उसके बाद सारे लोग ऑप्शन बाय में आ गए, ऑप्शन बाय में सबका सब ज़्यादातर लोगों को नुकसान हो रहा है। अब भाई जिस जो प्रॉपर Technical Analysis यूज कर रहा है उसको भी नुकसान हो रहा है, क्योंकि भाई प्रीमियम उस तरीके से मूव ही नहीं कर रहे। तो यार फिर मार्जिन घटाए क्यों, बस सही रहते मार्जिन जो पहले मिलता था, जो लिमिट मिलती थी वो वैसे ही रहती, जो टेन टाइम्स लिमिट मिलती थी, ट्वेंटी टाइम्स लिमिट मिलती थी, तो वो बड़े सही था। स्टॉक स्टॉक्स पे तब बढ़िया काम हो रहा था। ऑप्शन में हमें घुसाया और उसके हिसाब से प्रीमियम भी उस हिसाब से मूव नहीं कर रहे, तो भाई एक रिटेल ट्रेडर तो भाई कहीं ना कहीं तो डिमोटिवेट होगा। आज आप सारी एनालिसिस करी, अच्छी एनालिसिस थी, बट उसके बाद भी यार मजा नहीं आ रहा, खुशी नहीं आ रही, ठीक है। बट ये चीज़ें थोड़ी सी मुझे लगता है गलत है। अब आ जाते हैं भाई एनालिसिस पे। तो भाई nifty में तो मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा, nifty को मैं थोड़ा सा यहाँ पे जूम करके दिखाना चाहूँगा आपको कि nifty यहाँ से मैं डेली का चार्ट आपको लगा देता हूँ आपके सामने। तो nifty का अभी एक इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ से एक पैटर्न फॉर्म हुआ है जिसको बोलते हैं ब्लॉफ पैटर्न। ये ब्लॉफ पैटर्न बन चुका है। इसमें ब्लॉफ पैटर्न क्या होता है इसके बारे में मैंने डिटेल में कोर्स में बताया हुआ है। ब्लॉफ होता है कि जब भी कोई यहाँ से अप ट्रेंड लाइन होती है, अप ट्रेंड लाइन के नीचे बाजार जाता है और उसके बाद यहाँ से उसको ब्रेक करता है तो उसे ब्लॉफ कहते हैं। तो ऐसे ही हुआ, मार्केट नीचे जाके इसको ब्रेक कर रहा था। तो अभी जो nifty का जो लेवल है वो 19,750 का लेवल है, उसके ऊपर जाएगा तो ही बुलिश है। वैसे मुझे लग नहीं रहा कि फिर बुलिश होगा। मतलब कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर बाजार 19,750 के ऊपर जाता है, ट्यूसडे को, वेडनेसडे को, कभी भी जाता है, तो वहां से आप बाइंग कर सकते हैं। वैसे इसमें बाइंग नहीं लग रही है। और बहुत इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट है वो आज के लो का है। nifty का जो लो बना हुआ है वो है 19,550 का, 19,550 का लो देखने को मिला है। तो मुझे लग रहा है कि इसके नीचे तो फिर भाई साहब बहुत बड़ी गिरावट भी आपको देखने को मिल सकती है। मैं फिर कह रहा हूं दोस्तों, इस बात का ध्यान रखिएगा, 19,750 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है nifty का, ठीक है, लिख लो समझ लो। और 19,550 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। इसके गिरने पे, कटने पे, 19,550 के गिरने पे बाजार में बहुत बड़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगी और वहां से ये जो है आपको 19,200 के आसपास भी दिखाई दे सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है। इसलिए मैंने पता क्या करा, मार्केट क्लोज होते होते मैं निफ-, bank nifty की 150 क्वांटिटी की पुटे ले गया था। मतलब मेरे को लग रहा है शायद, अ, ट्यूसडे को बाजार गैप डाउन होगा, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है, क्योंकि बाजार जिस हिसाब से अपने, मतलब मैं अब दिखा देता हूँ, bank nifty की बात कर रहा हूँ तो bank nifty का ही चार्ट दिखा देता हूँ। यहाँ से दिख लेते हैं, ये bank nifty का चार्ट है। मैं यहाँ पे वन आवरली का चार्ट आपके सामने लगा देता हूँ। अब हुआ क्या, मैं ना काफ़ी दिनों से एक चीज़ नोटिस कर रहा हूँ, ये चीज़ देखने को मिलेगी ब्रेकआउट उस हिसाब से हो नहीं रहे। कल मैंने यहाँ पे ब्रेकआउट पे काम किया था, बाजार नीचे आ गया, मुझे पता था भाई तेजी है बाजार में, तो बाजार ने तेजी दिखाई आज। आज देखोगे अगर आप तो ये जो आप देखोगे तो एक ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हुआ है, ठीक है, डिसेंडिंग ट्रायंगल बोलते हैं। आ, आ, इसमें ये bank nifty में हुआ है, आवरली चार्ट में देख रहा हूँ। तो आज इसमें ब्रेकआउट दिखा, फर्स्ट कैंडल ने इसे ब्रेक करा, सेकंड कैंडल ने ब्रेक करा, और हाई जो अगर आप एग्जैक्टली चेक करेंगे, आज bank nifty का जो हाई बना था वो बना था 44,755 का। कल का भी हाई ऑलमोस्ट इसने, अ, ब्रेक कर ही दिया था। कल का जो हाई था एग्जैक्टली अगर आप चेक करेंगे वो बना था दोस्तों seven, uh, seventeen thousand, forty four thousand seven thirty three के आसपास का हाई बना था, माफ कीजिएगा 756 का हाई था। ऑलमोस्ट इसने आज उसको ब्रेक भी कर दिया था, ठीक है। अब हाई ब्रेक हो गया, सारी चीजें हो गई, बाजार अपने ट्रायंगल के ऊपर भी चल रहा है, बट ब्रेकआउट देखने को नहीं मिला। मार्केट उसके बाद बहुत तेजी से नीचे आया, तो ऐसा लगा कि हो सकता है कि मार्केट में तेजी नहीं है, दम नहीं है। तो मैंने वैसे ही 150 क्वांटिटी पुट ले गया, गैप अप भी होगा तो कोई बात नहीं भाई, कोई दिक्कत नहीं है, बट मुझे लग रहा है शायद गैप डाउन हो सकता है। बट फिर भी मैं आपको बोलना चाहूंगा, लगने वगने से कुछ नहीं होता, ठीक है, आपको अपने लेवल के अकॉर्डिंगली मार्केट में ट्रेड करना चाहिए। तो भाई लेवल अब क्या बनता है bank nifty का, मैं आपको कहना चाहूँगा 44,750 के ऊपर इसमें तेजी आ सकती है। तो ऐसा नहीं है 44,750 काटेगा एकदम से बाय कर लो, करना चाहिए वैसे एकदम से बाय। अब वेट करोगे तो यार साढ़े आठ सौ नौ सौ भी चले जाएगा, ठीक है, ज़्यादा कैंडल की क्लोजिंग का वेट करोगे तो मेरे हिसाब से तो भाई बाइंग बनती है, करना चाहिए। साढ़े छः सौ का मतलब मेरे, मेरे ख्याल से फोर्टी फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का इसमें एस एल बनता है। मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि आपको बाय, आप बाय करो, मैं कह रहा हूँ बाय बनता है, ठीक है। और जो इसका सपोर्ट है, अगर बाजार में गैप डाउन होता है और ये जो लेवल है 44,400 का, इसका बहुत क्रूशियल सपोर्ट है। तो सपोर्ट इस बार ब्रेक होना है ना तो फिर वो रिकवरी नहीं आएगी, ध्यान में रख लेना। जो आज रिकवरी आ गई आ गई, ठीक है। अगर इस बार 44,400 का सपोर्ट ब्रेक होगा तो फिर रिकवरी नहीं आएगी, फिर इसमें एक बड़ा फॉल आपको देखने को मिलेगा। जो मैं आपको nifty में बता रहा था 19,550 का लेवल, वो बहुत क्रूशियल है। और इसी तरीके से 44,400 का bank nifty का एक बहुत ही क्रूशियल सपोर्ट है। अगर वो ब्रेक हुआ तो भैया फिर आपको तराहीमाम तराहीमाम हो जाएगा बाजार में, ये समझ लो आप, ठीक है। तो ये एनालिसिस है मेरी और मुझे लग रहा है कि शायद बाजार इसी तरीके से चलेगा। और इसके अलावा आ, मैं कुछ स्टॉक्स के ऊपर आता हूँ। एक्सिस बैंक आज बुलिश था। आ, यहाँ से अगर आप देखेंगे एक्सिस बैंक में अच्छी खासी तेजी देखने को मिली, एक हज़ार छत्तीस के आसपास का इसने हाई भी बनाया है। और यहाँ पे अभी एग्जैक्ट बहुत ऐसा कुछ बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा। आईसीआईसीआई बैंक ने भी अच्छी खासी तेजी दिखाई है आज, क्योंकि आज स्टॉक्स में तेजी थी। थोड़ा सा मुझे एसबीआई थोड़ा सा अच्छा लग रहा था। रीज़न उसका क्या था मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा, क्योंकि आज एक फ्लैग एंड पेनेंट पैटर्न बना था। अगर आपने हमारा पब्लिक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा तो ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे सारी डिटेल हम भेज देते हैं। तो ये हमना हमने देखा था एसबीआई में आज एक फ्लैग एंड पेनेंट पैटर्न बना था, तो उसके हिसाब से ब्रेकआउट हुआ था इसमें। तो वैसे तो इसमें तेजी आनी चाहिए, बट अभी देखोगे तो यार बाजार में ना पैटर्न्स वगैरह बहुत अच्छे तरीके से काम नहीं कर रहे हैं। मतलब अगर ट्रायंगल की बात करेंगे, हो सकता है कि एसबीआई में काम कर जाए, वर्क कर जाए, बट इसके हिसाब से भी जो इसका टारगेट है 604 605 रुपए का लग रहा है। बट हाँ, एक बार लग रहा है कि एक बार फाइव अगर ये सस्टेन नहीं होता ऊपर, मार्केट अगर ऊपर सस्टेन नहीं होता तो इसमें हल्का सा फॉल भी देखने को मिल सकता है। तो पैटर्न अच्छा है, पैटर्न के हिसाब से तो एसबीआई में तेजी देखने को मिल सकती है। बट अभी बाकी और भी अगर चीज़ें देखें, अगर और भी बैंक्स देखें तो अभी कुछ खास क्लैरिटी नहीं है। थोड़ा सा आईटी के बारे में बात करना चाह रहा था, क्योंकि आज मैंने आपको nifty आईटी के बारे में कुछ कंफर्मेशंस दी थी, मैंने आपको दिखा देता हूँ। वन डे का चार्ट यहाँ पे लगाता हूँ और इसको थोड़ा सा कर देता हूँ जूम। तो आज हमने एक एनालिसिस करी थी nifty आईटी की। आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा तो ज्वाइन कर लो, सारी एनालिसिस वहीं पे आपको मिल जाएगी। तो एक ना यहाँ से देखेंगे तो एक बड़ा एक रेजिस्टेंस लेवल है, मार्केट एक बार आ चुका है नीचे अपने सपोर्ट को टच करने के लिए। तो यहाँ से अगर आपको नए एक थर्टी वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड के ऊपर अगर nifty आईटी जाता है तो आपको nifty आईटी में भी तेजी देखने को मिल सकती है। तो ये लेवल है। काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि भाई आईटी में क्या लग रहा है, तो भाई आईटी बुलिश लग हो सकता है जब वो 900 के ऊपर जाता है। तो आज का जो हाई है एग्जैक्ट हम बात करेंगे तो थर्टी टू थाउजेंड ट्वेंटी के आसपास है। तो 900 जाता है या थर्टी टू थाउजेंड के ऊपर जाता है तो तेजी आ सकती है। देखते हैं क्या होता है, ट्यूसडे को ही देखना पड़ेगा। और लॉन्ग वीकेंड है तो आप आशा करेंगे आप इंजॉय करेंगे। मार्केट में ज़्यादा देखो, मार्केट ठीक है, सही है, बट बहुत ज़्यादा ना मार्केट के पीछे भी ना पड़ो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। भाई पर्सनल लाइफ भी बहुत ज़रूरी है, <laughs> मैं आपको बता देता हूँ। मार्केट में ना यार लोगों से मिलता हूँ, market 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 market, gym में भी कई बार जाता हूँ तो कुछ लोग मिल जाते हैं, सब्सक्राइबर होते हैं, वो भी मार्केट मार्केट, उनको मैं बोलता हूँ भाई वर्कआउट करने दो यार, वर्कआउट के टाइम वर्कआउट करो, मार्केट के टाइम मार्केट करो। और बहुत ज़्यादा ना मार्केट के मतलब मार्केट में ना मेरे को ऐसा लगता है ट्रेडर वो होता है देखो जो बड़े फंड लेके काम कर रहा हो, मतलब जो बड़ा फंड लेके मार्केट में काम करता है, ऑप्शन सेलिंग कर रहा है, ठीक है, वो तो कमा सकता है। मगर जो ऑप्शन बायर होता है ना वो कमा सकता है पैसा, मैं ये नहीं कह रहा नहीं कमाता, हमने भी कहा भाई पचास हज़ार को चार लाख रुपए करे थे, ऐसी बात नहीं है, बट ये ना थोड़ा सा कई बार हैक्टिक हो जाता है। तो मार्केट मार्केट ज़्यादा मत करो यार, और भी लाइफ है वो भी जियो। काफ़ी लोगों के मैसेजेस आते रहते हैं सुबह रात को, ये वो मार्केट कल क्या होगा वो क्या होगा, पूरी रात उठ उठ के देखते रहते हैं, एसजिक्स देखते रहते हैं। मैं भी देखता हूँ कई बार, बट जब पोजीशन ज़्यादा होती है तो यार पोजीशन कम रखो, बेटर रहेगा। और अभी यार जो प्रीमियम में जो लोचे हुए हैं तो आशा करूँगा कि आगे से थोड़ा देख के ही काम करेंगे। और जब भी ऐसा लगे कि भाई विक्स बढ़ी हुई है तो कोशिश करेंगे कि अवॉइड करेंगे थोड़ी सी क्वांटिटी कम करने के लिए। तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताया ये सारी चीज़ें, और बाकी हमारा पब्लिक टेलीग्राम चैनल है, ज्वाइन नहीं कराया तो भाई ज्वाइन कर लो आप। आ, ये हमारा पब्लिक टेलीग्राम चैनल है, मेरे जो भी ट्रेड्स होते हैं वो मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ। जो जो स्टॉक आज मैंने बोले थे, nifty बताया था आपको उसके बारे में, एसबीआई का फ्लैग पैटर्न बना था उसके बारे में, मतलब जो भी हमारे ट्रेड्स होते हैं वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे पोस्ट कर देते हैं। तो आपने हमारा पब्लिक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं करा तो ज्वाइन कर लेना। और जिसको Technical Analysis सीखना है, जो Technical Analysis सीखना चाहता है वो हमारा Technical Analysis का कोर्स भी ज्वाइन कर सकता है। डिस्क्रिप्शन में लिंक और आपको हम एक नंबर होगा उस पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए, हमारी टीम का नंबर है, क्योंकि Technical Analysis में हम candlestick chart pattern indicator Dow theory Elliott wave theory time frame का कॉम्बिनेशन, डिमांड सप्लाई साइकोलॉजी सिखाते हैं और बहुत ज़्यादा डिटेल में काफ़ी एनालिसिस करते हैं। अगर आप वो सीखना चाहें तो सीख सकते हैं, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा आपको। और आप हमारी टीम से कांटेक्ट करिए, डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप का लिंक भी मिलेगा, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आशा करूँगा आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को आप सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।